Hello friends, welcome to bMarks classes. अभी जो मेरा चैप्टर चल रहा है profit and loss, तो profit and loss में जो टाइप हो चुका है वो आपका टाइप फोर तक हो चुका है, टाइप फाइव है। अब जो क्वेश्चन है वो टाइप फाइव का है। तो टाइप फाइव तक का क्वेश्चन, जो टाइप फाइव का जो क्वेश्चन है वो भी आपका जो है आसान वे में परसेंटेज से इसको हम लोग बना सकते हैं। फार्मूला का यूज़ करके अगर बनाएंगे तो क्या होगा कि इस क्वेश्चन में एक स्टेप मेरा बढ़ जाएगा, लेकिन अगर हम परसेंटेज का यूज़ करके बनाते हैं तो यही क्वेश्चन मेरा बहुत ही आसान में एक स्टेप में बनता है, बस दो लाइन लिखना पड़ेगा। तो profit and loss में हम स्टार्ट में ही बता चुके हैं आपको कि अगर कॉस्ट प्राइस निकालना होता है तो क्या करते हैं कि हम लोग हंड्रेड परसेंट निकाल देते हैं। अगर परसेंटेज से बनाते हैं तो कॉस्ट प्राइस निकालना होता है तो हम लोग क्या करते हैं, हंड्रेड परसेंट निकाल लेते हैं। तो देखिएगा क्वेश्चन, सिंपल सा क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति अपना सामान दस परसेंट लाभ पर बेचता है, यदि वह पंद्रह परसेंट लाभ पर बेचता तो उसे दो सौ रुपया अधिक मिलते। तो सामान का क्रय मूल्य यानी कॉस्ट प्राइस कितना है। हम्म, पहला कंडीशन में क्या दिया हुआ है कि दस परसेंट प्रॉफिट हो रहा है। दूसरा कंडीशन में क्या दे रहा है कि पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट होने पर उसको दो सौ रुपया अधिक मिलता है, यानी पहले के तुलना में। तो यानी कि ये जो दो सौ रुपया है ना, दोनों का सेलिंग प्राइस का डिफरेंस है। अगर यहाँ से हम क्वेश्चन का जो सॉल्यूशन करते हैं, अगर हम परसेंटेज निकालेंगे तो परसेंटेज से क्या होगा, सॉल्यूशन बहुत आसान हो जाएगा। लेकिन अगर फार्मूला से बनाते हैं तो क्या होता है कि हमको पहले जो है कॉस्ट प्राइस निकालना पड़ जाएगा, यानी कि कॉस्ट प्राइस निकाल करके फिर सेलिंग प्राइस निकाल करके फिर माइनस करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे क्या करेंगे कि परसेंटेज का यूज़ कैसे करेंगे, अगर दस परसेंट प्रॉफिट में बेच रहा है तो कितना में बेच रहा है, एक सौ दस परसेंट में। अगर पंद्रह परसेंट प्रॉफिट में बेच रहा है तो कितना में बेच रहा है, एक सौ पंद्रह परसेंट में। यानी कि दस परसेंट में एक सौ दस हो जाएगा, पंद्रह परसेंट में एक सौ पंद्रह हो जाएगा। क्यों? क्योंकि प्रॉफिट है। तो प्रॉफिट में बताए थे कि डायरेक्ट आपका हंड्रेड में क्या हो जाता है, ऐड हो जाता है। तो यहाँ पे देखिएगा एक सौ दस परसेंट और एक सौ पंद्रह परसेंट दोनों का डिफरेंस कितना आएगा आपका, पाँच परसेंट। या फिर आप यहीं से भी कर सकते हैं, दस परसेंट और पंद्रह परसेंट का डिफरेंस कितना है, लाभ में यानी प्रॉफिट में परसेंटेज अंतर जो डिफरेंस है वो कितना आ रहा है, पंद्रह माइनस दस यानी कि पाँच परसेंट। और ये जो दो सौ रुपया है वो क्या है आपका लाभ का ही अंतर है या फिर सेलिंग प्राइस का भी अंतर बोल सकते हैं आप। तो रुपया में अंतर कितना है, रुपये में जो अंतर है वो है दो सौ रुपया। तो ये भी अंतर है, ये भी अंतर है, तो दोनों को हम क्या करेंगे, इक्वल कर देंगे। तो देखिए अब क्या होगा, फाइव परसेंट इक्वल टू हो जाएगा आपका टू हंड्रेड, क्योंकि ये दोनों आपका सेम हो जाएगा। तो वन परसेंट इक्वल टू हो जाएगा टू हंड्रेड बाय फाइव। तो हमको निकालना है क्या, कॉस्ट प्राइस यानी सी पी। तो ये हो जाएगा आपका हंड्रेड परसेंट। बताइए अभी कि सी पी निकालना है यानी कि हंड्रेड परसेंट, तो हंड्रेड परसेंट बराबर हो जाएगा आपका टू हंड्रेड बाय फाइव, और ये हंड्रेड क्या हो जाएगा आपका, ऊपर चला जाएगा। तो अब जो कट रहा है काट देंगे पाँच से आपका चार बार में जीरो बार में, तो ये आपका चालीस गुना एक सौ आ गया, यानी कि चार हज़ार रुपया ये आ गया कॉस्ट। तो जो सामान का जो कॉस्ट था वो चार हज़ार रुपया था। अगर हम लोग फार्मूला से बनाते तो फार्मूला से आपका क्या लिखना पड़ता है, एक्स का x into fifteen percent minus x into ten percent equal to two hundred. तो आसान आपका क्या होगा, यही पड़ेगा, आसान सॉल्यूशन आपका यही पड़ेगा एग्जाम के दृष्टिकोण से, क्योंकि हमको वहाँ पे कितना जल्दी आंसर निकाल सकते हैं तो उसके लिए हम लोग पढ़ाते हैं। तो ये आपका देखिएगा आसान वे है बनाने का। तो ये था आपका टाइप फाइव का क्वेश्चन नंबर वन। आप एक बार और देख ले सकते हैं। और देखिएगा वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है, इसलिए क्योंकि एक एक वीडियो क्या क्या होता है कि कभी कभी दो दो बार तीन तीन बार शूट करना पड़ता है, कुछ ना कुछ फॉल्ट, टेक्निकली फॉल्ट आ जाता है या कुछ साउंड आ गया, तो इसलिए बहुत मेहनत करता है। इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो अगर आप देख रहे हैं तो एक लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो ये है आपका क्वेश्चन नंबर वन। अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर टू। तो ये देखिए question number two, same question, लगभग लगभग सेम है, बस डिफरेंस क्या है पहला और दूसरा क्वेश्चन में। वहाँ आपका परसेंटेज था प्रॉफिट, यहाँ भी परसेंटेज था प्रॉफिट। हम क्या किए हैं कि अब लॉस कर दिए हैं। और बस रुपया का जो अंतर था वो था आपका दो सौ था, तो यहाँ पे हम साठ लिए। क्वेश्चन क्या है कि एक व्यक्ति अपना सामान जो है दस परसेंट हानि पे बेचता, वहाँ पे लाभ था दस परसेंट लाभ पे बेचता, यहाँ पे क्या है दस परसेंट हानि पे बेचता। यदि वह पाँच प्रतिशत हानि पर बेचता तो उसे साठ रुपया अधिक मिलता। पाँच परसेंट हानि पे बेचता यानी कि पहले दस परसेंट हानि पे बेच रहा है, तो उसको मान लीजिए कि अगर सौ में खरीदा यानी कि कितना में बेच रहा है, वो नब्बे में बेच रहा है, क्योंकि दस परसेंट हानि हो रहा है। लेकिन अगर पाँच परसेंट हानि है तो वो कितना में बेचेगा, सौ में अगर खरीद रहा है पाँच ही परसेंट हानि हो रहा है तो सपोज ये कितना में बेचेगा वो, तो सौ में पाँच माइनस हो जाएगा तो आपका कितना हो जाएगा नाइन्टी फाइव। फर्स्ट कंडीशन में नब्बे पे बेच रहा था, सेकंड कंडीशन में नाइन्टी फाइव पंचानवे पे बेच रहा। तो देखिएगा सेकंड कंडीशन वाला का जो सेलिंग प्राइस है वो ज़्यादा हो रहा है, पंचानवे जो है वो आपका नब्बे से क्या हो रहा है, ज़्यादा हो रहा है। तो हमको निकालना क्या है, क्वेश्चन देखिएगा, आप क्वेश्चन समझते हैं पहले कि सामान दस परसेंट हानि पर बेचता, यदि वह पाँच प्रतिशत हानि पर बेचता तो उसे साठ रुपये अधिक मिलता है, यानी कि सेकेंड का सेलिंग प्राइस जो है वो फर्स्ट का सेलिंग प्राइस से ज़्यादा है। तो बोला है कि सामान का क्रय मूल्य क्या है, तो यहाँ भी वही करेंगे, प्रतिशत हानि का अंतर कितना है, हानि का प्रतिशत अंतर देख लीजिए, एक है आपका टेन परसेंट और एक है आपका फाइव परसेंट, तो आ रहा है आपका डिफरेंस कितना फाइव परसेंट का, और रुपए में कितना अंतर दिया हुआ है, ये आ गया है, ये दिया हुआ है आपका साठ रुपया। तो देखिए ये भी डिफरेंस हो गया, अंतर हो गया, ये भी डिफरेंस हो गया, तो दोनों को क्या कर सकते हैं, इक्वल कर सकते हैं। और फिर हम क्या करेंगे, कॉस्ट प्राइस निकालना है, क्रय मूल्य निकालना है, तो क्या करेंगे, हंड्रेड परसेंट निकाल देंगे। तो यहाँ से आप लिखेंगे तो पाँच परसेंट बराबर है आपका साठ रुपया, तो वन परसेंट बराबर हो जाएगा आपका साठ बटे पाँच रुपया। हमको निकालना क्या है, सी पी, ये हो जाएगा आपका हंड्रेड परसेंट और ये हो जाएगा आपका साठ बटे पाँच और इंटू हंड्रेड। तो देखिए अब पाँच से आपका कट जा रहा है बारह बार में, बारह गुना सौ हो जाएगा बारह सौ रुपया। यानी कि देखिएगा पहला क्वेश्चन के जैसा ही ये दूसरा क्वेश्चन का सॉल्यूशन है। तो पहला क्वेश्चन क्या था आपका कि दोनों हम प्रॉफिट लिए थे, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। इस क्वेश्चन में क्या किए हैं कि यहाँ पे भी लॉस लिए हैं, यहाँ पे भी लॉस लिए हैं। तो एक और क्वेश्चन आ जाएगा क्या आपका, एक जगह प्रॉफिट होगा एक जगह लॉस होगा। तो वो आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री इसी टाइप का, ये था आपका क्वेश्चन नंबर टू, सॉरी ये क्वेश्चन नंबर आपका टू था। तो अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर थ्री, तो इसको स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो ले सकते हैं। देखते हैं आप क्वेश्चन नंबर थ्री, तो ये देखिएगा क्वेश्चन नंबर थ्री, पहला में क्या था आपका, यहाँ पे भी आपका प्रॉफिट था और इस जगह पे भी प्रॉफिट था। सेकेंड क्वेश्चन में क्या था आपका, यहाँ पे भी लॉस था और यहाँ पे भी लॉस था। तो वो सिंपल था कि हम क्या करते थे, दोनों आपका परसेंटेज का अंतर निकाल लेते थे, डिफरेंस निकाल लेते थे और उसको इसके इक्वल बना करके हंड्रेड परसेंट निकाल देते थे। लेकिन अब क्या है क्वेश्चन में आपका, एक जगह प्रॉफिट है और एक दूसरे जगह आपका लॉस है। तो याद रखिएगा अगर मेरा एक दोनों जगह प्रॉफिट हो तो डायरेक्ट माइनस करते हैं, दोनों जगह अगर लॉस हो तो भी डायरेक्ट माइनस करते हैं। लेकिन अगर एक जगह प्रॉफिट हो और एक जगह लॉस हो ना, तो डिफरेंस निकालने के लिए हम लोग दोनों को ऐड कर देते हैं। कैसे, अगर मान लीजिए सामान का दाम एक सौ रुपया है, हम अगर उसको दस परसेंट लाभ पे बेच रहे हैं तो कितना में बेच रहे हैं, गौर कीजिएगा। अगर एक सामान का दाम है सौ रुपया, तो अगर दस परसेंट प्रॉफिट में बेच रहे हैं तो कितना में बेच रहे हैं, एक सौ दस में, क्योंकि हमको दस रुपये ज़्यादा चाहिए, प्रॉफिट चाहिए। अगर वही सामान को हम बोले कि पंद्रह परसेंट लॉस में बेच दें तो, तो कितना में बिकेगा, तो वो बिकेगा आपका हंड्रेड में पंद्रह माइनस हो जाएगा, फिफ्टीन माइनस हो जाएगा, यानी क्या आ जाएगा आपका एटी फाइव। तो एक तरफ आपका एक सौ दस में बिक रहा था और एक तरफ आपका 85 में बिक रहा है। तो देखिएगा दोनों का डिफरेंस कितना आ रहा है, तो दोनों का डिफरेंस आपका देखिएगा कितना आ जा रहा है, 110 में अगर ये 85 माइनस करेंगे तो ये आपका आ जाएगा 25 का, अगर माइनस करते हैं तो 25 का डिफरेंस आएगा। हाँ, लेकिन अगर दोनों प्रॉफिट था, मान लीजिए एक को 10% प्रॉफिट है, एक को 15% प्रॉफिट, तो वहाँ से आपका 110 आ जा रहा था और दूसरा आपका 115 आ जा रहा था। यानी कि ये दोनों का जब डिफरेंस कर रहे हैं, मतलब बड़ा में छोटा माइनस करेंगे 115 में और एक दूसरा है आपका 110 में, तो क्या हो जाएगा आपका ये 5% का ही डिफरेंस आएगा। मतलब अगर दोनों प्रॉफिट है तो डायरेक्ट माइनस कीजिए या फिर 100 से प्लस माइनस करके माइनस कीजिए तो सेम ही आता है। लेकिन अगर एक प्रॉफिट रहे और एक लॉस रहे तो क्या करते हैं, अंतर निकालने के लिए या तो आप दोनों को जोड़ दीजिए, अगर एक लाभ है एक हानि है तो हम क्या करेंगे, अंतर निकालने के लिए दोनों को जोड़ देंगे, या फिर आप 100 के रिस्पेक्ट में पहले सेलिंग प्राइस निकाल लीजिए, 15% प्रॉफिट यानी 115, 10% लॉस यानी कि 90, तो दोनों का अंतर कितना हो गया आपका 25%। तो यहाँ से हम सॉल्यूशन करते हैं, क्या है आपका देखिएगा, 15% लाभ पर, 15% लाभ पर विक्रय मूल्य यानी एसपी कितना हो जाएगा पंद्रह, एक सौ पंद्रह रुपया। अगर हम सीपी को 100 लिए हैं तब सीपी यहाँ पे हम 100 लिए हैं, हाँ, तो सीपी 100 लिए यानी कि 100% के रिस्पेक्ट में ले रहे हैं। अगर 100 लिए हैं तो ये ऐसा नहीं है कि आपका सीपी 100 हो गया, हमको वहाँ से फिर 100% निकालना होगा। तो उसके बाद सेकेंड कंडीशन क्या है, 10% लॉस है, 10% हानि यानी लॉस पर विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा 90, 100 में 10 को माइनस करेंगे 90, तो दोनों विक्रय मूल्य का अंतर, अंतर कितना आ रहा है देखिएगा, 5, 11 में 9 गया 2, यानी कि 25%। तो 25% का ये अंतर आ गया और यही अंतर आपका दिया हुआ है कितना 500। यानी अब लिखेंगे क्या, नाउ लिखेंगे 25% इक्वल टू है आपका 500। 25% ये भी डिफरेंस है और ये भी सेलिंग प्राइस का डिफरेंस है, तो दोनों इक्वल, तो 1% इक्वल टू कितना हो जाएगा आपका 500 बाय है 25। तो इसलिए मेरा निकालना क्या है सीपी, तो सीपी कितना होगा 100%। बार बार बता रहे हैं सीपी कितना होगा 100%, 100% यानी कि क्या 500 बाय 25 जो है वो रहेगा और इंटू आपका ये 100 आ जाएगा। तो देखिए अब 25 से कट जा रहा है आपका दो बार में, 25 से दो बार में 50, एक जीरो है तो एक जीरो, तो 20 गुना 1000 यानी कितना हो गया 2000 रुपया।
तो ये हो गया क्या आपका इसका कॉस्ट प्राइस। देखिएगा सिंपल सा क्वेश्चन है, तो यहाँ पे हम लोग इतना वर्ड में लिखते हैं आपको समझाने के लिए, यहाँ पे इतना वर्ड में लिखते हैं, एग्जाम में इतना लिखते नहीं है। एग्जाम में आप इतना लिखिएगा तो आपका टाइम वेस्ट होगा। हमको क्या करना है कि मतलब माइंड में ही कैलकुलेशन करना है। जैसे आप बोलिएगा कि सर इतना लंबा लंबा प्रोसेस में बनाने में तो टाइम लग जाएगा, तो एग्जाम में हम नहीं बोल रहे हैं कि आप ये सब वर्ड लिखिए, ये सब वर्ड लिखिएगा तो ऐसे ही टाइम चला जाएगा। ये सब कैलकुलेशन आपको माइंड में करने का कि आपका पंद्रह परसेंट प्रॉफिट है, टेन परसेंट लॉस है, अंतर कितना हो जाएगा, एक लाभ है एक हानि है, तो पंद्रह और दस पच्चीस परसेंट आप डायरेक्ट भी लिख सकते हैं, पंद्रह और दस, मतलब वो माइंड में चलना चाहिए। अगर आप लिख के कैलकुलेशन कर रहे हैं तो आपका गया टाइम, क्योंकि ये सब क्वेश्चन आपको मेनली मतलब मैक्सिमम जो है पंद्रह से बीस मिनट में सॉल्व, सॉरी पंद्रह से बीस सेकेंड में सॉल्व करना है। पंद्रह से बीस मिनट तो बोल रहे हैं, तो पंद्रह से बीस मिनट में आपको पूरा पच्चीस का पच्चीस मैथ सॉल्व करना पड़ता है SSC में। और रेलवे में भी आपका जो भी आ जाए, तो रेलवे में क्या होता है कि आपका मैथ्स एक जगह नहीं मिलता, एक क्वेश्चन एक नंबर में मिला तो दूसरा क्वेश्चन आपका सैंतालीस नंबर में मिला, तीसरा क्वेश्चन बोला है सत्तर के बाद पता चला कि चार पाँच लगातार मैथ है, तो वैसे मिलता है। लेकिन SSC में क्या होता है कि एकदम सिस्टमेटिकली रहता है आपका। अगर पच्चीस एक क्वेश्चन पहला नंबर मैथ आ गया तो पच्चीस क्वेश्चन कंटिन्यू मैथ ही रहेगा, पहला नंबर अगर रीजनिंग आ गया तो पच्चीस क्वेश्चन कंटिन्यू रीजनिंग रहेगा। तो वही है आपका। तो ये सब वर्ड हम लोग क्या करते हैं एग्जाम में लिखते नहीं है, क्योंकि हमको केवल आंसर से मतलब रहता है, तो सिंपल सा कैलकुलेशन करते हैं, पंद्रह और दस पच्चीस, डायरेक्ट यही लिखते हैं, पच्चीस बराबर पच्चीस परसेंट बराबर हो गया आपका, मतलब छोटा छोटा में ही लिखते हैं वहाँ पे, पच्चीस परसेंट बराबर पाँच सौ, तो हमको हंड्रेड परसेंट निकालना है, तो फाइव हंड्रेड पच्चीस आ गया नीचे और इंटू हंड्रेड, मतलब डायरेक्ट हम लोग क्या करते हैं ये लास्ट वाला स्टेप लिखते हैं, लास्ट वाला, ये भी नहीं इधर वाला भी नहीं लिखते हैं, डायरेक्ट ये लिखते हैं। तो बस उसके जो काट छाट के आ जाए आपका दो हज़ार। तो ये सब रफ वाला काम है। तो क्वेश्चन का मेनली आपका समझाने के लिए हम लोग इतना डिटेल में लिखना पड़ता है कि आप लोग समझें, क्योंकि आप वीडियो देख रहे हैं, इस सिचुएशन में अगर आप वीडियो देख के पढ़ रहे हैं तो बहुत वो, वो भी बहुत बड़ी बात है। तो ये था आपका टाइप फाइव का प्रॉफिट एंड लॉस का टाइप फाइव का क्वेश्चन नंबर थ्री। तो ये आपका इसमें मैक्सिमम क्वेश्चन हो गया, मतलब क्या लिए, एक प्रॉफिट प्रॉफिट लिए, दूसरा लॉस लॉस लिए, और तीसरा एक प्रॉफिट एक लॉस लिए। ये आपको उधर भी कर सकता था, मतलब लॉस यहाँ भी कर सकता था, प्रॉफिट वहाँ भी कर सकता था, बनेगा आपका ऐसा ही। क्वेश्चन का पैटर्न एकदम सेम ही रहेगा, कॉस्ट प्राइस निकालना है। तो यहाँ से आपका देखिए टाइप फाइव, इसी क्वेश्चन को अगर लंबा भी करना चाहे तो कर सकता है कि आपका पूछेगा कि दोनों का सेलिंग प्राइस का रेशियो क्या होगा, तो वो तो और आसान हो जाएगा। अगर सेलिंग प्राइस का रेशियो हो जाएगा तो इसका कितना हो जाएगा पंद्रह परसेंट, तब इसका कोई काम नहीं, पंद्रह परसेंट प्रॉफिट पे यानी कि एक सौ पंद्रह, पंद्रह परसेंट प्रॉफिट में बेच रहा है यानी कि एक सौ पंद्रह में बेच रहा है, और दस परसेंट लॉस में बेच रहा है कि कितना बेच रहा है, नब्बे में बेच रहा है। तो दोनों का रेशियो पूछा, फाइव से एटीन बार में, फाइव से ट्वेंटी थ्री बार में, बस आ गया कितना, ट्वेंटी थ्री रेशियो एटीन, बस हो गया। ये अगर रेशियो निकालने बोल दे तो, तो यहाँ से हो गया आपका टाइप फाइव का जो क्वेश्चन होता है वो ख़त्म होता है। अब जो है अगला नेक्स्ट क्लास में आपका टाइप सिक्स चलेगा, तो वन बाय वन चल रहे हैं। तो अब आपसे यही गुजारिश है कि आपको ये बताना है कि ये जो वीडियो था आपका, आपको कैसा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, और क्वेश्चन अगर समझ में आए चाहे नहीं आए फिर भी आप क्या कीजिए, कमेंट सेक्शन में आके बताइए कि सर यहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा है, नहीं हो रहा है, तो उसको हम लोग क्या करेंगे, दूर करने का कोशिश करेंगे। और वीडियो को जितना से हो सके ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ताकि आपको, आप भी सब्सक्राइब कर सके, आपको दोस्त, आपके दोस्त जो भी है सर्किल में वो भी सब्सक्राइब कर सके, और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें ताकि हम लोग और कुछ अच्छा लेके आएँ। तो बस यही गुजारिश है, आप वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you, thank you very much.